दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रशियन फिफ्थ जनरेशन इंजन के बारे में बात करेंगे, जो कि उनके Sukhoi 57 एयरक्राफ्ट के लिए बनाया गया है। इस इंजन का नाम है Izdeliye 30 ENGINE. इसको प्रोजेक्ट 30 का नाम भी दिया गया है। ये Russian A L forty one engine के मुकाबले में ज़्यादा इम्प्रूव्ड इंजन है और इस इंजन को हमारे Sukhoi-30 MKI एयरक्राफ्ट के A L thirty one engine की रिप्लेसमेंट के तौर पर भी देखा जा सकता है और कंसिडर किया जा सकता है। और क्योंकि ये एक फिफ्थ जनरेशन इंजन है तो इसे हमारे एम सी प्रोग्राम के लिए भी कंसिडर किया जा सकता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इसके बारे में जानते हैं कि इसमें क्या खासियत है और ये कैसे बेहतर है और क्या इसे हमारे एयरक्राफ्ट के लिए कंसिडर किया जाना चाहिए या नहीं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी के जो फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट हैं, उन एयरक्राफ्ट के लिए एक स्पेशल इंजन की ज़रूरत होती है जो कि उनके लिए रिक्वायर्ड थ्रस्ट तो प्रोड्यूस कर ही सके, लेकिन उसका इंफ्रारेड सिग्नेचर भी बहुत कम हो और इसके साथ ही उनको ऐसा बनाया जाना चाहिए कि वो एयरक्राफ्ट के रडार सिग्नेचर को ज़्यादा ना बढ़ाएं। अभी के जो फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट हैं उनमें बिना आफ्टर बर्नर के इस्तेमाल किए सुपर क्रूज करने की एबिलिटी होनी चाहिए। इसीलिए अभी के फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट में ज़्यादा पावरफुल इंजन की ज़रूरत है। लेकिन अभी तक रशिया के पास ऐसा कोई भी इंजन अवेलेबल नहीं था। जो उनका A L forty one engine था वो उनके Sukhoi-35 एयरक्राफ्ट के लिए बनाया गया था, लेकिन वो केवल A L thirty one engine का एक इम्प्रूव्ड वेरिएंट था, उसमें कोई भी नया डिज़ाइन नहीं था। लेकिन जो उनका fifth generation aircraft Sukhoi 57 था उसको एक नए डिज़ाइन वाले इंजन की ज़रूरत थी जो कि ज़्यादा पावरफुल हो, लेकिन उसमें ज़्यादा वेट गेन भी ना हो और वो फिफ्थ जनरेशन फीचर्स वाला हो। इससे पहले हम जानते हैं कि रशिया के सभी इंजन्स में मेंटेनेंस प्रॉब्लम देखी गई है। जो उनका A L thirty one engine हमारा Sukhoi-30 MKI एयरक्राफ्ट इस्तेमाल करता है, उसके साथ भी हमें बहुत सारे इश्यूज रहे हैं और उनका जो अभी A L forty one engine है उसके साथ भी ऐसे ही इश्यूज देखे गए हैं। क्योंकि रशिया के पास कोई भी फिफ्थ जनरेशन इंजन अवेलेबल नहीं था तो उन्होंने Sukhoi-57 एयरक्राफ्ट की टेस्टिंग में A L forty one engine का ही इस्तेमाल किया था। लेकिन जब हमारी इंडियन एयरफोर्स उनके Sukhoi-57 एयरक्राफ्ट को इंस्पेक्ट कर रही थी तो उन्होंने देखा था कि मॉस्को एयर शो में Sukhoi-57 टेक ऑफ ही नहीं कर पाया था, क्योंकि उसका कंप्रेसर स्टॉल हो गया था, जिससे एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ को अबॉर्ट करना पड़ा था। इसके बाद इंडियन एयरफोर्स इसकी रिलायबिलिटी और इसकी परफॉर्मेंस को लेकर काफ़ी कंसर्न जाहिर किए थे और एक कारण ये भी हो सकता है कि इसी इंजन के कारण हमारी इंडियन एयरफोर्स ने F G F A programme को बीच में ही छोड़ दिया था। लेकिन इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए रशिया ने Izdeliye 30 ENGINE को डेवलप किया है, जो कि जो कि A L forty one engine के मुकाबले में 30% लोअर स्पेसिफिक वेट के साथ आता है और उसके साथ ही इसका थ्रस्ट भी ज़्यादा है।
इस इंजन के बारे में ऐसा एस्टिमेट है कि ये 107 kN का ड्राई थ्रस्ट जनरेट करेगा और 176 kN का आफ्टर बर्नर के साथ थ्रस्ट जनरेट करेगा। लेकिन इस इंजन की खासियत ये भी है कि ये AL41 engine के डायमेंशंस के मामले में उससे ज़्यादा डिफरेंट नहीं है और यही कारण है कि ये AL41 engine के जैसे ही फिट हो सकता है। अगर इसे Sukhoi-30 MK aircraft में फिट करना चाहें तो इस इंजन को उसमें फिट किया जा सकता है क्योंकि उसके डायमेंशंस में बहुत कम फ़र्क है। इस इंजन को ऐसे बनाया गया है कि इस इंजन की रिलायबिलिटी काफ़ी इंप्रूव्ड हो और इसमें लोअर मेंटेनेंस कॉस्ट हो, जिससे एयरक्राफ्ट की परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी काफ़ी इंप्रूव होती है। इस नए इंजन में इंक्रीज थ्रस्ट है, लोअर कॉस्ट है, बेटर फ्यूल एफिशिएंसी है और बहुत कम मूविंग पार्ट्स हैं और इसके साथ ही इस इंजन में ग्लास फाइबर प्लास्टिक IGVs है, जिससे एयरक्राफ्ट का रडार सिग्नेचर भी कम होता है। इस इंजन के स्टेटस के बारे में अगर हम बात करें तो इस इंजन को Sukhoi 57 एयरक्राफ्ट से अभी टेस्ट किया जा रहा है। 2017 में इस इंजन को Sukhoi 57 एयरक्राफ्ट से टेस्ट करना शुरू कर दिया गया था, लेकिन इसके बारे में ऐसा बताया गया है कि अभी दो से तीन साल की टेस्टिंग इसमें लगेगी, इसके बाद ही इस इंजन को सर्टिफाई किया जाएगा, जिसके बाद इसको Sukhoi 57 एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जाएगा। 2019 तक रशिया ने इस इंजन की 16 फ्लाइट्स की हैं, जिससे उन्होंने इस इंजन के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को टेस्ट किया है, जिस जो कि अलग-अलग फ्लाइट मोड्स में किए गए हैं। इसमें उन्होंने इसके वेक्टरिंग जेट नोजल को भी टेस्ट किया है और इसके ऑयल सिस्टम को भी टेस्ट किया है। जब इस इंजन के पहले प्रोटोटाइप्स बनाए गए थे तो तब इसका जो थ्रस्ट था वो 88.3 kN का ड्राई थ्रस्ट था और 142.2 kN का आफ्टर बर्नर के साथ थ्रस्ट था। इस इंजन को काफ़ी सीक्रेटिव रखा गया था, लेकिन अभी इसकी ज़्यादा डिटेल्स बाहर आनी शुरू हो गई हैं। अभी क्योंकि इस इंजन के बारे में ज़्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं है तो हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि इसकी रियल वर्ल्ड परफॉर्मेंस कैसी है। लेकिन क्योंकि रशिया इसे अपने फिफ्थ जनरेशन इंजन के तौर पर डेवलप कर रहा है और अपने फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के लिए डेवलप कर रहा है, तो हम ऐसा अज्यूम कर सकते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी इंप्रूव्ड होने वाली है और जो प्रॉब्लम्स पहले के रशियन इंजन्स के साथ आती थीं, ऐसी प्रॉब्लम्स इसमें नहीं होने वाली है। जैसा कि अभी हमारा Sukhoi-30 MK aircraft Russian AL-31 engine का इस्तेमाल कर रहा है, जिसके बारे में अभी तक जो मेंटेनेंस प्रॉब्लम्स थीं उनको दूर कर लिया गया है, लेकिन उसके साथ अभी केवल एक प्रॉब्लम है, वो ये है कि वो ज़्यादा पावर जनरेट नहीं करता है, जिसके कारण वो ज़्यादा अपग्रेडेड एवियोनिक्स को इस्तेमाल नहीं कर पाएगा और उनको पावर नहीं कर पाएगा। इसके लिए हमें उसकी एक अपग्रेडेशन की ज़रूरत है और इसके साथ ही हमारे AMCA programme के लिए भी शायद ये इंजन एक बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इतनी कैपेसिटी वाला एक ही इंजन हमारे पास अवेलेबल होगा जो कि हमारे AMCA programme के लिए अवेलेबल होगा। अगर कंपैरिजन के तौर पर देखें तो जो हमारे Sukhoi-30 MK aircraft में इंजन लगा हुआ है वो AL-31 engine है, जो कि 137 kN के करीब थ्रस्ट जब जनरेट करता है और इसका जो इम्प्रूव्ड A L forty one F one है वो 147 KN का मैक्सिमम थ्रस्ट जनरेट करता है, जो कि अभी Sukhoi 57 एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन इन दोनों इंजन्स के मुकाबले में जो Izdeliye 30 ENGINE है वो बहुत ज़्यादा थ्रस्ट जनरेट करता है, वो 176 KN का वेट थ्रस्ट जनरेट करता है और 107 KN का ड्राई थ्रस्ट जनरेट करता है। इन इंजन्स के साइज़ के बारे में अगर हम बात करें तो जो Izdeliye 30 ENGINE है उसके जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो अभी तक बहुत ज़्यादा क्लासिफाइड हैं। लेकिन अगर हम A L thirty one engine और A L forty one engine को कंपेयर करें तो जो A L thirty one engine है उसका डायमीटर 35.6 इंचेस है, लेकिन जो A L forty one engine है उसका डायमीटर 36.7 इंचेस है। लेकिन जो Izdeliye 30 ENGINE होगा उसके डायमीटर में बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं होने वाला है। वो इसलिए है क्योंकि रशिया की कोशिश ये है कि जो नया इंजन हो वो A L forty one engine के मुकाबले में साइज़ में ज़्यादा बड़ा ना हो और ना ही वजन में ज़्यादा बड़ा हो, लेकिन उसका जो थ्रस्ट हो वो उससे ज़्यादा हो। ऐसी जानकारी है कि इसका जो डायमीटर होगा वो A L forty one engine के मुकाबले में थोड़ा ही ज़्यादा होगा, लेकिन जो इसका वजन होगा वो 1420 किलोग्राम है, जो कि A L thirty one engine के मुकाबले में 150 किलोग्राम ज़्यादा है, जो कि हमारे Sukhoi-30 MK एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर इस इंजन को हम Sukhoi-30 MK एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल करना चाहें तो ये बहुत आसानी से फिट हो जाएगा और ये हमारे Amca प्रोग्राम के लिए भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकती है, क्योंकि इस इंजन में ज़्यादा हाई थ्रस्ट होने के साथ और फिफ्थ जनरेशन फीचर्स होने के साथ ही इसके साथ three D thrust vectoring nozzles भी आती हैं, जो कि हमारे Amca एयरक्राफ्ट को बहुत ज़्यादा बेहतर मनूवरेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।